Guys welcome to BE BANKER. स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की वीडियो में मैं हूं Priti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। आज की क्लास होने वाली है क्या, आज एक अंग्रेजी बोलने की एकदम बेसिक वाली क्लास है। आप हमेशा बोलते हैं मैम बेसिक से करा दो, बेसिक से करा दो। भाई आज की क्लास जो है वो बिल्कुल बेसिक वाली क्लास है, एकदम बेसिक वाली क्लास है, ठीक है। आपको करना है एक काम, आपको करना है प्रॉमिस कि आप इस क्लास को बेहद ही ध्यान से देखेंगे, समझेंगे और सीख जाएंगे। और इस क्लास के बाद आप काफी अच्छा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लर्न करने वाले हैं, वो भी बेसिक वाला, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए तो आपको जरूर से जरूर पता लग जाए। और आप कर सकते हैं हमारे, हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो और साथ ही साथ हमारे किसी भी क्लास को आप कर सकते हैं अपनी सोशल मीडिया साइट्स पर शेयर, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। जी हाँ, तो जरूर से शेयर किया करिए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज क्या पढ़ने वाले हैं भाई, आज possessive pronoun के बारे में पढ़ने वाले हैं। इनको आप प्यार से पीपी भी बुला सकते हैं। जी हाँ, possessive pronoun के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब आपके दिमाग में जरूर ये सवाल आना चाहिए कि ये आखिर है क्या। बिल्कुल जवाब भी यहीं पर आपको मिल जाएगा। Possessive pronoun ऐसे शब्द होते हैं जो वाक्य में मालिकाना हक दर्शाते हैं। Possessive pronoun क्या होता है? यह वाक्य में मालिकाना हक दर्शाता है, यानी कि ओनरशिप को दर्शाता है। कैसे होते हैं ये वाक्य? ये किताब मेरी है, ये मोबाइल फोन मेरा है, यह बैग उसका है, ठीक है। इस तरीके से आप क्या बता रहे हैं, किसी की बिलोंगिंग को बता रहे हैं। मतलब कोई सामान किसी का है, किसी का मालिकाना हक है किसी चीज के ऊपर, किसी सामान के ऊपर, तो वो आप जब बताते हैं तो उनके लिए जिन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं उनको possessive pronoun words कहते हैं। जी हाँ, तो कौन से हैं वो शब्द, चलिए देखते हैं। नॉर्मली वाक्य की शुरुआत में हम लोग किस तरीके के शब्द, शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर आप अपने बारे में बात कर रहे हैं तो आप आई का इस्तेमाल करेंगे, जैसे मैं, मैंने। किसी और की बात कर रहे हैं तो तुम, आप, हम, हम लोग यानी कि वी, वे, वे लोग यानी कि दे, वह या उसने, अगर मेल की बात हो रही है तो ही, वह उसने, अगर फीमेल की बात हो रही है तो शी, इट मतलब यह, राहुल लड़के का नाम है, है ना, और रानी लड़की का नाम है। इस तरीके के शब्दों की शुरुआत, शब्दों को इस्तेमाल हम वाक्य की शुरुआत में करते हैं, ये तो हम, हम सबको पता है। लेकिन अगर आपको किसी वाक्य में बताना हो कि ये मेरी किताब है तो क्या कहेंगे, ये आई बुक है? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, दैट्स एब्सोल्युटली रॉन्ग। उसके लिए ही तो शब्द है। आज की क्लास में उन्हीं शब्दों के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि आपको कहना हो अगर ये मेरी किताब है तो वहां पर आप माई या माइन का इस्तेमाल करेंगे। जी हाँ, तो इन्हीं को कहते हैं पीपी, यानी कि मालिकाना हक दर्शाने वाले जो शब्द होते हैं possessive pronoun कहलाते हैं। जैसे कि मेरा या मेरी जब आपको कहना हो तो इस्तेमाल करेंगे शब्द माई, माइन का।
तुम्हारा, तुम्हारी, आपका, आपकी इस्तेमाल होगा योर या योर्स। सारे के इस्तेमाल बताऊंगी, एग्जाम्पल्स के साथ बताऊंगी, घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। हमारा या हमारी यानी कि आवर या आवर्स, उनका, उनकी, देयर या देयर्स, उसका या उसकी, ध्यान रहे जब मेल मेंबर की बात हो सिर्फ तब तो हिज का इस्तेमाल होगा, एच आई एस हिज। उसका या उसकी, ध्यान रहे फीमेल की अगर बात हो तो हर या हर्स का इस्तेमाल होगा। इसका यानी कि इट्स, उसका या उसकी यानी कि हिज, अगेन से जब मेल मेंबर की बात हो, उसका या उसकी, हर या हर्स, कब? जब महिला की बात हो, फीमेल की बात हो। यहां तक बात साफ हो गई, क्लियर हो गई। ये आपको जस्ट एक एक झलक में मैंने आपको बता दिया कि एक्चुअल में ये शब्द कैसे दिखते हैं। और अब चलिए इनका इस्तेमाल भी जान लेते हैं। तो वाक्य की शुरुआत मैंने आपको बता दी। वाक्य की शुरुआत में नॉर्मली क्या होता है, आई का इस्तेमाल होता है, मतलब मैं, मैंने, इस तरीके से अगर कोई वाक्य जो है शुरुआत हो रही है तो अंग्रेजी में हमें पता है कि सब्जेक्ट के जगह पर आई लग जाएगा। लेकिन जब आपको कहना हो कि मेरी किताब है, मेरा मोबाइल फोन है, तो आप क्या कहेंगे? आप इस्तेमाल करेंगे शब्द माई या माइन का, जैसे मेरा या मेरी। यहाँ पे एक और मैं कंफ्यूजन क्लियर कर दूं कि मेरा या मेरी, इन दोनों में से क्या इस्तेमाल होगा ये डिपेंड करेगा विषय वस्तु के ऊपर, ना कि मेल या फीमेल के ऊपर। जी हाँ, मेरा, मेरी, ये दोनों ऐसे शब्द हैं जिनका इस्तेमाल पुरुष भी कर सकते हैं, महिला भी कर सकती है, डिपेंड करेगा कि आप किस चीज की बात कर रहे हैं। चलिए एग्जाम्पल देखेंगे, बेहतर समझ आएगा। यह मेरी किताब है। अब बताइए, ये वाक्य अगर एक लड़का बोले तो भी तो यही कहेगा ना कि ये मेरी किताब है, और लड़की अगर बोले तो भी यही कहेगी कि ये मेरी किताब है, राइट। तो यहाँ पे किसके ऊपर डिपेंड कर गया कि मेरा लगेगा या मेरी लगेगी, विषय वस्तु के ऊपर, यानी कि जिसके बारे में बात हो रही है, किताब के बारे में बात हो रही है, राइट, उसके जेंडर पे डिपेंड करेगा कि मेरा लगेगा या मेरी लगेगा। ठीक है, चलिए एग्जाम्पल देखिए। यह मेरी किताब है, दिस इज माय बुक। यह मेरी किताब है, दिस इज माय बुक। बढ़ते हैं आगे। मैंने रमेश को कहा कि मेरा बैग मत छुओ। मैंने रमेश को कहा कि मेरा बैग मत छुओ। I told Ramesh that don't touch my bag. I told Ramesh that don't touch my bag. बढ़ते हैं आगे। यह किताब मेरी है, दिस बुक इज माइन. यह किताब मेरी है, दिस बुक इज माइन. ठीक है, आप या तो माई का इस्तेमाल कर सकते हैं या माइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप माइन का इस्तेमाल करते हैं तो ध्यान रखिएगा आप उस मालिकाना हक जो है उसके ऊपर आप जोर डाल करके इस चीज को कह रहे हैं, ठीक है, तब माइन का इस्तेमाल हो जा रहा है। क्लियर हो गई बात? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब रूल जान लेते हैं, ऐसे ही थोड़ी ना है, रूल भी तो है कोई। चलिए रूल देखते हैं।
आई के सापेक्ष में हमेशा हमेशा माई या माइन का ही प्रयोग होगा। मतलब जब आप अपनी बात कर रहे हैं वाक्य में, यानी कि आई की बात हो रही है, तो उस उस केस में मालिकाना हक दिखाने के लिए माई या माइन का ही उपयोग होगा। इसके अलावा किसी वाक्य में किसी चीज को मेरा सूचित करने के लिए माई या माइन का इस्तेमाल करेंगे। क्या सूचित करने के लिए भाई? मेरा सूचित, मेरा, मेरी सूचित करने के लिए माई या माइन का प्रयोग होगा। बढ़ते हैं आगे। अगला है हमारे पास यू, यानी कि तुम या आप। अब ये कहाँ आता है? ये तो वाक्य की शुरुआत में आ जाता है, लेकिन अगर मालिकाना हक जताते हुए बात करना हो तो क्या इस्तेमाल करेंगे? योर या योर्स। जब बिलोंगिंग बता रहे हैं, समझ में आ रही है बात? जब बिलोंगिंग किसी के लिए बता रहे हैं ना, योर या योर्स का इस्तेमाल होगा। कैसे? मतलब आपका है, ये आपकी है, तुम्हारा है, तुम्हारी है। क्या बता रहे हैं हम लोग? किसी की बिलोंगिंग बता रहे हैं कि अरे ये तो उसका है, मतलब ये तो तुम्हारा है, है ना, ये तो ये तो तुम्हारी किताब है, राइट। चलिए कैसे इस्तेमाल करेंगे देखते हैं। यह आपकी या तुम्हारी किताब है, this is your book, this is your book. यहाँ पे भी मालिकाना हक की बात हो रही है, लेकिन आप किसी और के मालिकाना हक की बात कर रहे हैं, राइट। चलिए अगला एग्जाम्पल देखते हैं। आप अपनी कलम का उपयोग कर सकते हैं, you can use your pen. देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, आप अपनी कलम का उपयोग कर सकते हैं, you can use your pen. अगला एग्जाम्पल देखते हैं, बढ़ते हैं आगे। यह बैग तुम्हारा या आपका है, this bag is yours. यह बैग तुम्हारा या आपका है, this bag is yours. तो रूल जान लीजिए अब, यू के सापेक्ष में हमेशा योर या योर्स का ही इस्तेमाल होगा, राइट। जब आप तुम्हारा, तुम्हारी, आपका, आपकी इस तरीके से बात करें तो वहां पर हमेशा योर या योर्स का ही इस्तेमाल होगा। किसी भी वाक्य में किसी भी चीज को तुम्हारा या आपका सूचित करने के लिए योर और योर्स का ही इस्तेमाल किया जाएगा, राइट। बात क्लियर हो गई? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है वी। वी का मतलब क्या होता है? ऐसे तो हम या हम लोग इस तरीके से इस्तेमाल होता है वी, लेकिन जब मालिकाना हक जताने के लिए इस्तेमाल किया जाए तब वहां पर इस्तेमाल हो जाएगा शब्द आवर या आवर्स का, मतलब हमारा या हमारी। कैसे इस्तेमाल होगा यही सोच रहे हैं, चलिए देखते हैं। यह हमारी कार है, this is our car. यह हमारी कार है, this is our car.
यह घर हमारा है, दिस हाउस इज आवर्स। यह घर हमारा है, दिस हाउस इज आवर्स। इसके अलावा देखिए, we have carried our ID cards. हम लोग अपना आईडी कार्ड लेके आए हैं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप ये भी कह सकते थे कि हम लोग हमारा आईडी कार्ड लेकर के आए हैं, बट हम लोग एक्चुअल में लैंग्वेज में बात करते वक्त ऐसा बात नहीं करते हैं, राइट। यहाँ पर हमारा या हमारी जो है वो छिपा हुआ है। क्लियर हो गई बात? हम लोग अपना आईडी कार्ड लेकर के आए हैं। हो गई बात क्लियर? चलिए अब रूल जानने की बारी है। वी के सापेक्ष में हमेशा आवर या आवर्स का इस्तेमाल होगा। किसी भी वाक्य में किसी भी चीज को हमारा या हमारी बताने के लिए हम लोग हमेशा आवर या आवर्स का इस्तेमाल ही करेंगे, राइट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है दे, मतलब वे या वे लोग। ये तो वाक्य की शुरुआत में यानी कि सब्जेक्ट का इस्तेमाल होता है, सब्जेक्ट के तौर पे ये इस्तेमाल होता है, राइट। लेकिन मालिकाना हक जब आपको दिखाना हो तो क्या इस्तेमाल करेंगे? देयर या देयर्स। क्या इस्तेमाल करेंगे? देयर या देयर्स, मतलब उनका या उनकी। कैसे? एग्जाम्पल देखिए, यह उनका बैग है, दिस इज देयर बैग। यह उनका बैग है, दिस इज देयर बैग। वे अपनी पहली कार लेने जा रहे हैं, they are going to take their first car. वे अपनी पहली कार लेने जा रहे हैं, they are going to take their first car. यह कार उनकी है, दिस कार, कार इज देयर्स। क्या बता रहे हैं? उनकी कार है, है ना, बिलोंगिंग बता रहे हैं। आप किसी को बता रहे हैं कि ये उनकी कार है तो बिलोंगिंग बता रहे हैं, दिस कार इज देयर्स। चलिए रूल, रूल जान लेते हैं। दे के सापेक्ष में हमेशा देयर या देयर्स का ही इस्तेमाल होगा और किसी भी वाक्य के में किसी भी चीज को उनका या उनकी बताने के लिए, सूचित करने के लिए हमेशा देयर या देयर्स का ही इस्तेमाल किया जाएगा, राइट। ये नहीं बदलेगा, है ना, इसको ध्यान रखिए। इसीलिए इतने पक्के तौर पे कह रही हूं कि किसी भी वाक्य में किसी चीज को उनका या उनकी सूचित करने के लिए हमेशा देयर या देयर्स का ही इस्तेमाल होगा। जो रूल्स बता रही हूं रूल्स जो है वो ऐसे ही इस्तेमाल होंगे, राइट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है ही। सबसे पहले तो ये बात अपने दिमाग में डाल लीजिए कि ही का इस्तेमाल जो है वो सिर्फ और सिर्फ मेल मेंबर यानी कि पुरुष के लिए होता है, ठीक है। मतलब पुरुष को संबोधित करने के लिए होता है, पुरुष के पर, मतलब सापेक्ष में होता है। अर्थ होता है इसका वह या उसने। क्या अर्थ होता है? वह या उसने। तो और ये जो है वो नॉर्मली कैसे इस्तेमाल होता है? ये नॉर्मली सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल हो जाता है। पर अगर बोलना हो कि उसकी किताब है या उसका मोबाइल फोन है और ये मेल की बात कर रहे हैं, किसी पुरुष की बात कर रहे हैं, तो क्या इस्तेमाल होगा? इस्तेमाल होगा हिज का, एच आई एस, हिज का इस्तेमाल होगा। यह उसका मोबाइल है, दिस इज हिज मोबाइल। यह उसका मोबाइल है, दिस इज हिज मोबाइल।
आगे बढ़ते हैं। ही गॉट हिज पेन, उसे उसकी कलम मिल गई। ही गॉट हिज पेन, उसे उसकी कलम मिल गई। वह उसकी किताब है, दैट इज हिज बुक। वह उसकी किताब है, दैट इज हिज बुक। चलिए रूल जान लेते हैं। ही के सापेक्ष में हमेशा, ये तो बड़ा ही आसान है, हिज का इस्तेमाल होगा, हिज का प्रयोग होगा। हो गई बात क्लियर? अच्छा, किसी भी वाक्य में किसी भी चीज को उसका या उसकी सूचित करने के लिए हमेशा हिज का इस्तेमाल होगा। ध्यान किस चीज का रखना है, हमेशा मेल मेंबर के लिए ही ही और हिज का इस्तेमाल होगा। क्लियर हो गई बात? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं शी की। सबसे पहले दिमाग में डाल लीजिए कि शी का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ महिला यानी कि फीमेल के लिए होता है। तो इसके, इसके लिए जो भी शब्द है जो मालिका, मालिकाना हक दिखाएंगे वो भी तो फीमेल या महिला के लिए ही इस्तेमाल होंगे। जो शब्द हैं हर और हर्स, ठीक है, उसका या उसकी, लेकिन ध्यान रखिएगा ये महिला की बात हो रही है, फीमेल की बात हो रही है यहाँ पर। चलिए इस्तेमाल देखेंगे, बेहतर समझ आएगा। यह उसका बैग है, दिस इज हर बैग। अब हर का जैसे ही यहाँ पर इस्तेमाल होगा ये साफ हो गया किसी फीमेल की बात हो रही है, कि किसी महिला का बैग है, दिस इज हर बैग। बढ़ते हैं आगे। वह अपने काम के लिए यहाँ है, she is here for her work. वह अपने काम के लिए यहाँ है, she is here for her work. यह कार उसकी है, दिस कार इज हर्स। यह कार उसकी है, दिस कार इज हर्स। जैसे ही आपने हर्स का इस्तेमाल किया तो ये साफ हो गया कि यहाँ पे मालिकाना हक जो है वो थोड़ा ज्यादा जोर से, मतलब जोर शोर से यहाँ पे बताया जा रहा है, राइट? तो थोड़ा ज्यादा यहाँ पर हक दर्शाया जा रहा है। रूल जान लीजिए, शी के सापेक्ष में हमेशा हर या हर्स का ही प्रयोग होगा। शी के सापेक्ष में हमेशा हर या हर्स का ही प्रयोग होगा। इसके अलावा किसी भी वाक्य में कि-, किसी चीज को उसका या उसकी दर्शाने के लिए, सूचित करने के लिए हर या हर्स का ही इस्तेमाल होगा जब बात किसी महिला की हो रही हो, यानी कि फीमेल की बात हो रही हो। क्लियर हो गई बात यहां तक? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब बारी है इट की। इट का मतलब ऐसे तो यह होता है, ठीक है, लेकिन जब आपको कहना हो कि ये अरे इसका रंग तो पीला है, है ना, तो क्या कहेंगे? इट्स कहेंगे, आई टी एस इट्स, मतलब इसका, उसकी स्पेसिफिकेशन, मतलब उसका मालिकाना हक क्या है, उसका अधिकार क्या है कि वो पीले रंग का है, ये वो लाल रंग का है, राइट। तो यहाँ पे इट्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। कैसे इस्तेमाल होगा चलिए देखिए। इसका रंग लाल है, इट्स कलर इज रेड। इसका रंग लाल है, इट्स कलर इज रेड।
इट के सापेक्ष में हमेशा इट्स का इस्तेमाल होगा, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। और ये अपोस्ट्रोफी वाला इट्स नहीं है, इसका, इसको तोड़ करके इट इज नहीं कहेंगे, ये आई टी एस है और इसी का प्रयोग होगा और इसका मतलब होता है इसका। क्लियर हो गई बात? या फिर इसके अलावा किसी वाक्य में किसी चीज को इसका सूचित करने के लिए हमेशा इट्स का ही प्रयोग होगा। बात क्लियर हो गई? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब देखते हैं अगर किसी लड़के का नाम हो, है ना, किसी मेल मेंबर का नाम हो, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर हमने लिया है राहुल। अब अगर आपको बताना हो कि यह राहुल की किताब है, ठीक है, तो क्या इस्तेमाल करेंगे? हिज का ही इस्तेमाल होगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी बता चुकी हूं मेल मेंबर के लिए हिज का इस्तेमाल होगा, उसका या उसकी, ठीक है। चलिए इस्तेमाल देखते हैं। यह उसकी कमीज है, दिस इज हिज शर्ट. यह उसकी कमीज है, दिस इज हिज शर्ट. राहुल उसके स्कूल का कप्तान है, Rahul is the captain of his school. दिख गया, राहुल के सापेक्ष में हिज का इस्तेमाल हो रहा है। हिज का इस्तेमाल कहाँ होता है? मेल मेंबर के लिए होता है। हो गई बात क्लियर? अगला एग्जाम्पल देख लीजिए। यह उसका घर है, दिस इज हिज हाउस. यह उसका घर है, दिस इज हिज हाउस. बढ़ते हैं आगे। लड़का या पुरुष के नाम के सापेक्ष में हमेशा हिज का ही इस्तेमाल होगा। किसी लड़के की बात कर रहे हैं या पुरुष की बात कर रहे हैं तो उसके सापेक्ष में हमेशा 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 हिज का ही प्रयोग होगा, या फिर किसी वाक्य में किसी चीज को उसका, लेकिन ध्यान दीजिएगा उसका जिसका बोल रहे हैं वो पुरुष या लड़का ही होना चाहिए, तो हिज का प्रयोग ही किया जाएगा। बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं रानी की, यानी कि किसी फीमेल, किसी लड़की, किसी महिला की, ठीक है। उसके लिए क्या इस्तेमाल होगा? हर, नहीं तो हर्स। ये पहले ही बता चुकी हूं कि हर और हर्स जो है वो फीमेल के लिए ही इस्तेमाल होगा और इसका अर्थ क्या होता है? उसका या उसकी। एग्जाम्पल देखिए, बेहतर समझ आएगा। यह उसका फोन है, दिस इज हर फोन. जैसे ही आपने हर का इस्तेमाल किया, साफ हो गया कि किसी महिला का फोन है, किसी लड़की का फोन है, ठीक है। चलिए, रानी अपने कक्षा में नई है, Rani is new in her class. Rani की ही बात हो रही है, उसके ही क्लास की बात हो रही है, तो Rani is new in her class. Her का इस्तेमाल हुआ क्योंकि रानी कौन है? फीमेल है, महिला है, ठीक है। और एग्जाम्पल देखिए, यह ड्रेस उसकी है, this is, this dress is hers.
ठीक है, यह ड्रेस उसकी है, दिस ड्रेस इज हर्स। चलिए अब फटाक से रूल जान लेते हैं क्या होगा। लड़की या महिला के नाम के सापेक्ष में हमेशा हर नहीं तो हर्स का इस्तेमाल होगा। किसका इस्तेमाल होगा? हर नहीं तो हर्स का इस्तेमाल होगा। या फिर किसी वाक्य में किसी चीज को उसका दिखाना हो और वो उसका जिसकी बिलोंगिंग की बात आप कर रहे हैं वो लड़की या महिला हो तो हर और हर्स का ही प्रयोग होगा। क्लियर हो गई बात? चलिए अभी जल्दी से ना एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं। तो जब भी बात आई के रिस्पेक्ट में हो, आई के सापेक्ष में हो तो माई माइन का इस्तेमाल करेंगे, यू के रिस्पेक्ट में हो तो योर योर्स का इस्तेमाल करेंगे, वी के रिस्पेक्ट में हो तो आवर आवर्स का इस्तेमाल करेंगे, दे के रिस्पेक्ट में हो तो देयर या देयर्स का इस्तेमाल करेंगे, ही के सापेक्ष में हो तो हिज का इस्तेमाल करेंगे, और ही और हिज दोनों का ही इस्तेमाल पुरुष के लिए किया जाता है, इसका भी ख्याल रखेंगे। शी का इस्तेमाल हो तो हर और हर्स का इस्तेमाल करेंगे और इसका ध्यान रखेंगे कि शी का इस्तेमाल जो है और हर और हर्स का इस्तेमाल जो है वो महिला के लिए ही किया जाता है। इट का इस्तेमाल हो रहा हो, इट के सापेक्ष में बात हो रही हो तो इट्स का इस्तेमाल होगा। राहुल लड़के के सापेक्ष में अगर बात कर रही हो कर रही हो तो हिज का इस्तेमाल होगा, और रानी लड़की के सापेक्ष में अगर बात हो रही हो तो हर और हर्स का इस्तेमाल होगा। ये हो गया आपका क्विक रिवीजन, और इसके साथ ही आपके स्क्रीन पर पूरा का पूरा चार्ट आप सबके लिए, ताकि आपको सहूलियत हो इसको याद रखने में। आप चाहें तो इसकी जो है इसको नोट्स बना करके अपने पास रख लीजिए और इसका इस्तेमाल जो है आइंदा आपको कभी भी गड़बड़ी जो है इसमें नहीं करनी है। ठीक है, समझ आ गया? गड़बड़ी नहीं होगी अब कभी भी। जब भी आई के रिस्पेक्ट में बात होगी तो माइन या माई का इस्तेमाल होगा। इस तरीके से पूरा का पूरा चार्ट आपकी नजरों के सामने है। सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास आपको समझ आ गई, उम्मीद है क्लास आपको पसंद आ गई। क्लास पसंद आई है तो जल्दी से कर दीजिए क्लास को लाइक, कर दीजिए क्लास को शेयर, क्योंकि शेयर करना बेहद जरूरी है, क्योंकि जो आपने सीखा औरों का भी हक बनता है उसे सीखे, और आपका फर्ज बनता है कि आप क्लास को शेयर करें और लोग सीखें। चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है अभी तक तो जल्दी से कर लीजिए, ताकि ऐसी ही बेसिक बिल्कुल ऐसी वाली चीजें मैं हमेशा आपके लिए लेकर के आ सकूं और आपको पता चल जाए जब भी मैं लेकर के आऊं, जहां पे ना कड़ी टूटती है। कभी आपने ध्यान दिया, बहुत कुछ पढ़ लिया, बहुत कुछ सीख लिया, पर कुछ एक छूटा सा है, अधूरा सा है, जो छूटा हुआ महसूस होता है हमेशा, बस उसी कड़ियों को जोड़ने का काम करती हूं मैं। तो ऐसी क्लासेस ताकि आप कभी मिस ना कर दें तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर से दबा लीजिए। इसके साथ ही बेसिक प्लस स्पोकेन इंग्लिश की ई बुक और इसकी कोर्स दोनों ही अवेलेबल हैं, आप चाहें तो इनको मंगा सकते हैं। साथ ही साथ मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स और उसकी ई बुक के लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। और ये है, आ, है ये तीन किताबें बेहद जल्द आ रही हैं, तो बिल्कुल बेशक आप इंतजार करिए।
और अगर आप कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हैं, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि प्रीमियम कोर्स आप करें स्पोकेन इंग्लिश का, तो उसकी जानकारी आप ज़रूर से ज़रूर प्राप्त कर लें। बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स अगर करना चाहते हैं तो उसकी जानकारी भी प्राप्त कर लें। बच्चों को बेसिक ग्रामर कोर्स कराना चाहते हैं तो उसकी जानकारी भी यहाँ पे आपको प्राप्त हो जाएगी। बेसिक इंग्लिश ग्रामर स्कूल के लिए और राइटिंग स्कूल के लिए, ये दोनों तो बहुत ही क्रूशियल है, तो इसके लिए भी जानकारी आप ज़रूर प्राप्त कर लें। और ये प्रीमियम कॉम्पिटेटिव इंग्लिश कोर्स है, यानी कि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती हो और आपने अगर ये तैयारी करनी हो और आप सीरियस हो तो इस कोर्स को ज़रूर से ज़रूर कर लें। फिर देखिए आपका बेसिक से लेकर के एडवांस तक का पूरा का पूरा कोर्स कैसे ख़त्म होता है, कैसे आप बिल्कुल ही स्मूथली आप इन सारे कॉन्सेप्ट्स को लर्न कर लेते हैं और आप बिल्कुल ही ज़बरदस्त तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाते हैं। सो डेफिनेटली इसकी इंक्वायरी भी कर लीजिएगा और ध्यान रखिएगा नॉर्मली रिप्लाई मिलने में बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो प्रतीक्षा करें और अगर आपने इंक्वायरी कर ली है तो निश्चिंत हो जाइए, आपको रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर मिल जाएगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering life through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.